Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे बच्चों, हम सब इस बात को जानते हैं कि MBBS का course 52 मंथ्स का होता है और उसके बाद एक साल इंटर्नशिप होती है। इसी प्रकार पीजी का जो course होता है वो तीन साल का होता है, चाहे वो एमएस हो, एमडी हो या डीएनबी course हो। तो इस course के दौरान जब MBBS का course साढ़े चार साल का होता है, उसके बाद में एक साल जो इंटर्नशिप होती है, उस इंटर्नशिप में सभी कैंडिडेट को स्टाइफंड मिलता है। NMC की ये गाइडलाइन है और सभी government और private medical college को NMC ने पहले गाइडलाइन जारी कर रखा है कि हर एक private medical college या फिर government medical college internship के टाइम पर, जो MBBS की इंटर्नशिप होती है उसके समय पर स्टूडेंट को स्टाइफंड मंथली बेसिस पर अदा करेंगे। ये बिल्कुल गाइडलाइन है। और पीजी course के लिए तो तीन साल के लिए first year, second year, third year तीनों साल में स्टाइफंड मिलता है, तो ये स्टूडेंट के लिए लागू है। अभी ये देखा गया है कि इंडिया में government medical college में तो स्टाइफंड सभी स्टूडेंट्स को मिलता है, लेकिन private medical college में कुछ एक private medical college में जो स्टेट government की रेट है स्टाइफंड के लिए उससे बिल्कुल कम दिया जाता है, और कुछ ऐसी private medical college हैं जिनमें स्टाइफंड दिया ही नहीं जाता है। तो जो नेशनल ह्यूमन राइट्स कमीशन है, इसके डायरेक्शन के अकॉर्डिंग NMC ने एक सर्वे कंडक्ट करवाया है। एक सर्वे कंडक्ट करवाने जा रहा है NMC, जिसमें जो भी स्टूडेंट इंटर्नशिप कर रहे हैं यूजी के लिए या फिर पीजी course कर रहे हैं, उनसे एक Google Form भरवाया जा रहा है। उस फॉर्म के तहत एक सर्वे होगा कि कौन सी medical college में कितना स्टाइफंड मिल रहा है, किस रेट से मिल रहा है, क्या उस स्टेट की रेट है उसके अकॉर्डिंग उसमें स्टाइफंड मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, या फिर कौन सा ऐसा private medical college है जिनमें स्टाइफंड बिल्कुल भी नहीं मिलता है। तो ये NMC को पता लगेगा एक Google Form के थ्रू, यानी कि हर एक इंटर्न से Google Form फिल करवाया जाएगा जिसमें एक सर्वे होगा कि कौन सी private medical college में कितना स्टाइफंड मिलता है और कौन सी में नहीं मिलता है। तो ये जो Google Form है ये फिल करने की last date seventh May 23 रखी गई है, यानी कि ये हर एक स्टूडेंट को government के कंडीशन में तो फिल करने की आवश्यकता नहीं है, क्योंकि government की जो रेट से सभी स्टेट वाइज अलग-अलग हैं और सभी medical college में, government की सभी medical college में स्टेट का जो क्राइटेरिया है स्टाइफंड का उसके अकॉर्डिंग मिलती है, लेकिन जो private medical college हैं उन सब private medical college में ये स्टाइफंड उस रेट से या तो दिया नहीं जाता या किसी किसी private medical college में तो दिया भी नहीं जाता है। तो इसमें जो स्टूडेंट MBBS कर रहे हैं private medical college में, इंटर्नशिप कर रहे हैं या पीजी कर रहे हैं, वो ये Google Form अवश्य फिल करें। ये जो Google Form है वो बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल होगा और ये सभी यूजी स्टूडेंट जो इंटर्नशिप कर रहे हैं और पीजी स्टूडेंट जो course कर रहे हैं वो सेवंथ मई 23 तक इस Google Form को फिल कर दे। मैं आपको इसमें बताऊंगा कि कैसे आपने फिल करना है। जो इसकी वेबसाइट है इस पर आपको ये फिल करना है, एच टी टी पी, इसमें double slash forms dot G L E oblique, ये पूरा का पूरा आप ये इसमें गूगल के एड्रेस बार में टाइप करेंगे तो आपके पास एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। उस फॉर्म को आपने फिल करना है। फॉर्म बिल्कुल सिंपल है। मैं आपसे रिक्वेस्ट करता हूं कि जो भी स्टूडेंट private medical college में इंटर्नशिप कर रहे हैं या फिर पीजी course कर रहे हैं वो इस फॉर्म को अवश्य भरे, चाहे उनको स्टाइफंड मिल रहा है या नहीं मिल रहा है, कितना मिल रहा है वो सारा इसमें फिल करें। इसकी मेन बात यह है कि जो स्टूडेंट की आइडेंटिटी है, जो इसमें पार्टिसिपेट करेंगे सर्वे में, जो स्टूडेंट की आइडेंटिटी है वो बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल रखी जाएगी, यानी कि इसको डिस्क्लोज किसी को भी नहीं किया जाएगा, ये बिल्कुल ही कॉन्फिडेंशियल रखी जाएगी, ये बिल्कुल क्लियर है। तो किसी भी स्टूडेंट को इसमें डरने की आवश्यकता नहीं है। ये Google Form आप अवश्य ही फिल करें अगर आप private medical college में इंटर्नशिप कर रहे हैं या फिर आप पीजी course कर रहे हैं तो, या किसी भी स्टेट में आप इंटर्न कर रहे हैं, इंटर्न हैं आप किसी भी स्टेट में, तो इस फॉर्म को अवश्य फिल करें। जो फॉर्म का लिंक है वो मैंने बता दिया है, आप ये लिंक गूगल के एड्रेस बार में टाइप करें तो आपको इस प्रकार का एक फॉर्म खुल जाएगा जिसमें ऊपर ही ऊपर लिखा रहेगा survey on stipend being paid to UG intern and PG medical student in self financed oblique private medical college in India. इसमें सारी कंडीशन लिखी हुई है। ये जो फॉर्म है ये दो सेक्शन में है, सेक्शन ए है और सेक्शन बी है। सेक्शन ए यूजी स्टूडेंट के लिए है और सेक्शन बी पीजी स्टूडेंट के लिए है। तो आप इस प्रकार से ये फॉर्म फिल कर सकते हैं। हम सेक्शन ए की बात कर लेते हैं। आपको यहां पर नेम देना है, ईमेल आईडी देना है और आपका कॉन्टैक्ट नंबर देना है, मोबाइल नंबर देना है। इसके बाद में इंस्टीट्यूट का यहाँ नाम देना है कॉलेज का जिसमें आप इंटर्नशिप कर रहे हैं। इसके बाद में कौन से स्टेट में वो कॉलेज सिचुएटेड है ये भी यहाँ पर आपने आंसर देना है। अब इसमें आप इंटर्नशिप कर रहे हैं या पीजी कर रहे हैं, एमडी एमएस कर रहे हैं, डीएम एमसीएच कर रहे हैं, जो भी आप course कर रहे हैं वो यहाँ पर देना है। अगर यहाँ आप इंटर्न दे रहे हैं MBBS तो सेक्शन ए आपको फिल करना है। अगर आप इसमें पीजी करके नेक्स्ट करेंगे तो सेक्शन बी आपको फिल करना है। मैं यहाँ एग्जाम्पल के तौर पर इंटर्न MBBS पर एग्जाम्पल के तौर पर क्लिक करता हूँ और नेक्स्ट करता हूँ। अब यहाँ पर दो ऑप्शन आते हैं। अगर आपको स्टाइफंड मिलता है तो यस देना है, यस देंगे तो इसमें डायरेक्ट सेक्शन बी ओपन हो जाएगा। अगर नो देंगे तो डायरेक्ट सेक्शन सी ओपन होगा। मतलब कहने का मतलब है कि आप private medical college में इंटर्नशिप कर रहे हैं, आपको स्टाइफंड तो मिल रहा है लेकिन कितना मिल रहा है ये लिखना है, तो उसके रेट की भी एक बार सर्वे हो जाएगा कि कौन से स्टेट में कौन सी medical college में कितना स्टाइफंड दिया जा रहा है। तो अगर आप यस करते हैं तो यहाँ पर सेक्शन बी ओपन होगा, इसके अंदर पार्ट टू ओपन होगा और इसमें आपको अमाउंट फिल करना है यहाँ, वो भी डिजिट में कि आपको कितना स्टाइफंड मिल रहा है। यहाँ आप मंथली बेसिस पर लिख दें कि आपको कितना स्टाइफंड मिल रहा है। अगर इसमें आपके लिए कोई कमेंट्स है, आप कमेंट्स देना चाहते हैं तो यस कर दें, अदरवाइज नो कर दें। नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे तो आपसे कमेंट्स पूछे जाएँगे और आपने फॉर्म को सबमिट करना है। ये तो उस कंडीशन में है जब आपको स्टाइफंड मिल रहा है। अगर आपको मान लो स्टाइफंड नहीं मिल रहा है MBBS इंटर्नशिप के दौरान तो आपने यहाँ पर नो ऑप्शन करना है। नो ऑप्शन करने के बाद में नेक्स्ट करना है और नेक्स्ट करने के बाद सेक्शन सी ओपन होगा। सेक्शन सी ओपन होगा तो आप यहाँ पर कमेंट्स लिखते लिख सकते हैं 50 वर्ड्स में कि आपको स्टाइफंड क्यों नहीं मिल रहा है, आपसे पिछले वाले स्टूडेंट्स को भी मिला है या नहीं मिला है, इस कॉलेज में बिल्कुल नहीं मिल रहा है, तो ये आप इसमें कमेंट्स लिख के सबमिट करेंगे। बस इतना सा ही काम है, इतना सा ही आपको ये Google Form है वो सबमिट करना है। ये बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल होगा, आपको डरने की बिल्कुल भी आवश्यकता नहीं है कि मैं इंटर्नशिप कर रहा हूं कॉलेज की तरफ से मेरे पास कोई प्रेशर आएगा। ये जो आपका सर्वे है, ये जो आपके कमेंट्स है बिल्कुल कॉन्फिडेंशियल रखे जाएँगे, किसी भी कैंडिडेट को, किसी भी पर्सन को ये डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा। कॉलेज के किसी भी मैनेजमेंट को, किसी भी कर्मचारी को ये बिल्कुल भी डिस्क्लोज नहीं किया जाएगा इसमें। तो मैं तो आपसे यही रिक्वेस्ट करता हूं कि जिन private medical college में अगर स्टाइफंड नहीं मिलता है या फिर मिलता भी है तो कम रेट से मिलता है, तो ये हर एक इंटर्न स्टूडेंट को ये फॉर्म फिल करना चाहिए।
और इसकी डेट बिल्कुल ही नजदीक है। आपको इतना सारा ज्यादा कुछ भी मेहनत करने की इसमें जरूरत नहीं है, कुछ पैसा इसमें खर्च करने की जरूरत नहीं है। जब हम हमारे पास में मोबाइल है और उसमें एक सिंपली सी छोटा सा फॉर्म फिल करना है तो ये आपको जरूर फिल करना चाहिए ताकि आपको भी स्टाइफंड मिल सके सही रेट पर और आने वाले स्टूडेंट को भी स्टाइफंड मिल सके सही रेट पर। तो ये जानकारी थी स्टाइफंड के बारे में, NMC के नए public notice के बारे में। NMC ने ये जो पहल की है ये बहुत ही अच्छी पहल है इसमें। तो इस प्रकार की MBBS रिलेटेड जानकारी हम लेके आते रहते हैं, नीट रिलेटेड जानकारी हम सारी इंफॉर्मेशन इस चैनल पर ऑथेंटिक देते हैं। मिलेंगे नई अपडेट्स के साथ। ये वीडियो आप हर एक MBBS Students को शेयर करें ताकि हर एक स्टूडेंट को इसके बारे में पता लग सके। तो मिलेंगे नई अपडेट के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए मैं Harsahay Chopra आपसे लेता हूं विदा। जय हिंद।